नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष और आप सभी का हमारे इस न्यू वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप में से मैक्सिमम लोग जो हैं एंड्रॉयड यूजर होंगे ही। जितने लोग एंड्रॉयड चलाते हैं उनमें से 100% लोग जो है वो whatsapp जरूर यूज करते हैं। दोस्तों, आज मैं आप सभी को एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप WhatsApp पर DND भी एक्टिवेट कर सकते हैं। अब दोस्तों, DND का मतलब है do not disturb सेवा। आपने देखा होगा कि मोबाइल पर जब बहुत सारे लोग या कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं, कंपनी के मैसेज आने लगते हैं, तो कंपनी के मैसेज जब ज़्यादा आने लगते हैं तो लोग जो है DND सेवा एक्टिवेट कर लेते हैं। उसी तरीके से WhatsApp पर आप एक DND सेवा एक्टिवेट कर सकते हैं जिससे कि आपको बार-बार कोई मैसेज करके तंग ना करे। खास करके कोई सेलिब्रिटी, यूट्यूबर या फिर कोई सोशल इन्फ्लुएंसर के साथ ऐसा अधिकतर होता रहता है। तो अगर आपके पास भी ऐसी कोई समस्या आ रही है तो आपको ये वीडियो जो है लास्ट तक देखना है और आज मैं आप सभी को बताऊंगा प्रॉपरली कि आप WhatsApp पर DND सेवा कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको हमारा पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लो यारो, साथ में नोटिफिकेशन बेल आता है उसको ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों, WhatsApp पर DND लगाने के लिए सबसे पहले आपको सिंपल सा करना क्या है, अपना WhatsApp जो है वो ओपन कर लेना है। जैसे ही आप WhatsApp ओपन करते हैं तो कुछ तरीके से इंटरफेस खुलेगा, WhatsApp लिख के आएगा फ्रॉम फेसबुक, आपको पता ही होगा कि फेसबुक। फिर उसके बाद यहाँ पे कुछ एड्स आ जाता है, एड्स को आपको रिमूव कर देना है। फिर इसके बाद यहाँ पे चैट्स आपके दिखेंगे, ग्रुप दिखेगा, स्टेटस दिखेंगे, कॉल्स दिखेगा। अभी मैंने इस पर कुछ नहीं किया तो ये कुछ नहीं दिख रहा है। अब आपको दोस्तों करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों एक आपको ऑप्शन मिलेगा, ये देख सकते हैं एरोप्लेन मोड का आपको ऑप्शन जो है वो आपको दिखाई देगा। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों दिख के आएगा if DND सेवा mode enable you will not receive sent any message disabled it. तो यहाँ पर आप ओके पर अगर क्लिक कर देंगे तो आपकी DND जो है वो एक्टिवेट हो जाती है। यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दीजिए और आपकी जो DND सेवा है वो एक्टिवेट हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों देखेंगे, ये देखिए ये जो एरोप्लेन मोड दिख रहा था ये अब क्रॉस जो है वो हट गया, तो यानी DND सेवा यहाँ एक्टिवेट हो चुकी है। अब दोस्तों अगर मान लीजिए आपको DND सेवा ये बंद करनी है तो यहाँ पर फिर से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से ऑप्शन दिखेगा और ये दोस्तों देखेंगे कि DND सेवा में क्रॉस लग चुका है, तो यानी कि DND सेवा जो है वो ऑटोमेटिक जो है वो बंद हो चुकी है। तो इस तरीके से आप अपने WhatsApp पर DND सेवा एक्टिवेट या डीएक्टिवेट कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट बात ये बता देता हूँ कि ये जो फीचर्स है ये WhatsApp का ऑफिशियल एप्लीकेशन पर नहीं है, ये एफ एम WhatsApp पर है अवेलेबल। ये एफ एम WhatsApp आपको कैसे डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो आप जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सो दोस्तों सो दोस्तों उम्मीद है कि आपको पता चल गया होगा कि WhatsApp Par DND सेवा आप कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं और डीएक्टिवेट भी कैसे कर सकते हैं, ये भी प्रॉपरली मैंने इस वीडियो में आप सभी को बता दिया है। I hope दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अगर ना पसंद आया तो डिसलाइक कीजिए, लेकिन कुछ भी जरूर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार, और साथ में नोटिफिकेशन बेल आता है उसको ऑल नोटिफिकेशन पे ऑन जरूर कर लीजिए। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम।